Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग ghatank ka niyam प्रयोग करके इस चार क्वेश्चन को हल करना सीखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है, ए की पावर एक्स बट्टा में ए की पावर वाई और इसका होल पावर है एक्स प्लस वाई गुने ए की पावर वाई बट्टा में ए की पावर जेड और इसका भी होल पावर है वाई प्लस जेड गुने ए की पावर जेड बट्टा में ए की पावर एक्स और इसका भी होल पावर है जेड प्लस एक्स। तो दोस्तों देखिए हम इसे किस प्रकार हल करते हैं। तो यहाँ देखिए ब्रैकेट में दोस्तों ए की पावर एक्स बट्टा में ए की पावर वाई है, आधार बराबर है और क्या है भाग में है। तो हम ghatank ke niyam अनुसार क्या करेंगे, पावर को आपस में घटाएंगे। आधार बराबर है और भाग में है तो हम पावर को घटा सकते हैं। तो हम नीचे से ऊपर घटाएंगे पावर। तो दोस्तों हम लिखेंगे ए की पावर एक्स और इसमें से क्या माइनस करेंगे वाई, एक्स माइनस वाई हो जाएगा। और गुने में दोस्तों क्या है हमारा इसका whole power x plus Y, तो इसे हम लिख लेते हैं गुने। यहाँ भी दोस्तों हमारा आधार बराबर है और क्या है भाग में है, तो यहाँ भी हम पावर को माइनस करेंगे। तो हम लिखेंगे ए की पावर y माइनस जेड और गुने में दोस्तों क्या हो जाएगा हमारा पावर y प्लस जेड गुने। यहाँ भी दोस्तों हम क्या करेंगे पावर को घटाएंगे, आधार बराबर है और भाग में है, तो यहाँ दोस्तों हो जाएगा ए की पावर z माइनस एक्स और गुने दोस्तों इसका होल पावर हम लिख लेते हैं z प्लस एक्स। अब दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ हमारा सभी का घात जो है वो power a minus b a plus b formula के रूप में है। तो हम यहाँ a square minus b square का फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ ए की जगह एक्स है और बी की जगह वाई है, तो दोस्तों हम लिखेंगे ए की power a square minus b square. तो ए की जगह एक्स है दोस्तों हम लिखेंगे ए की पावर एक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर गुने, यहाँ भी हमारा a minus b a plus b formula के रूप में है, तो यहाँ दोस्तों हो जाएगा ए की पावर ए स्क्वायर यानी y square minus z square गुने में, यहाँ भी दोस्तों हम a minus b a plus b का फार्मूला लिखेंगे a square minus b square, तो ये हो जाएगा ए की power z square minus x square. अब दोस्तों यहाँ देखिए आधार बराबर है, तीनों का आधार ए है और क्या है गुना में है, तो घटांक के नियम अनुसार हम क्या करेंगे, अब हम पावर को आपस में प्लस करेंगे। तो हम लिखेंगे ए की power x square minus y square और इसमें दोस्तों हम प्लस करेंगे y square minus z square और इसमें भी प्लस दोस्तों हम क्या करेंगे Z square minus x square. अब हम देखेंगे दोस्तों कि कोई घात हमारा प्लस माइनस में कट रहा है कि नहीं। तो यहाँ देखिए प्लस एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये प्लस माइनस में कट जाएगा। इसी प्रकार minus y square plus y square, तो ये भी माइनस प्लस में कट जाएगा। इसी प्रकार यहाँ है minus z square plus z square, तो ये भी दोस्तों माइनस प्लस में कट गया। तो दोस्तों माइनस प्लस में हमारा यहाँ सभी घात पावर कट चुका है, तो क्या बाकी रह गया, जीरो। माइनस प्लस में काटेंगे तो जीरो। तो दोस्तों ए की पावर जीरो क्या होता है, एक, तो इसका आंसर एक होगा। तो हम इस प्रकार घातांक के नियम अनुसार इसे हल करेंगे। क्वेश्चन नंबर दो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है ए की पावर x और बट्टा में ए की पावर माइनस वाई और इसका होल पावर है x square minus x y plus y square गुने ए की पावर वाई बट्टा में ए की पावर माइनस जेड और इसका भी होल पावर है y square minus y z plus z square गुने ए की पावर जेड और बट्टा में ए की पावर माइनस एक्स और इसका भी होल पावर है z square minus z x plus x square. तो यहाँ भी दोस्तों ब्रैकेट में देखिए आधार बराबर है और क्या है, भाग में है। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, पावर को आपस में घटाएंगे तो नीचे से ऊपर हम माइनस करेंगे। तो हम लिखेंगे दोस्तों ए की पावर एक्स, यहाँ देखिए बट्टा में ए की पावर माइनस जेड है तो हम इसे फिर से माइनस करेंगे दोस्तों क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई और गुने में दोस्तों इसका होल पावर क्या है, x square minus x y plus y square गुने, यहाँ भी आधार बराबर है और भाग में है तो माइनस करेंगे तो हम लिखेंगे दोस्तों ए की पावर वाई माइनस जेड को हम फिर माइनस करेंगे तो क्या होगा, प्लस जेड, यानी ये हो जाएगा वाई प्लस जेड और इसका होल पावर दोस्तों क्या है, y square minus y z plus z square गुने, यहाँ भी हम पावर को आपस में घटाएंगे तो हम लिखेंगे दोस्तों ए की पावर जेड और ए की पावर माइनस एक्स को हम फिर माइनस करेंगे तो क्या होगा, प्लस एक्स हो जाएगा और गुने दोस्तों इसका होल पावर क्या है, z square minus z x plus x square, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ हमारा सभी का घात a cube plus b cube के फार्मूला के रूप में है। A cube plus b cube का फार्मूला दोस्तों क्या होता है, ए प्लस बी गुने a square minus a b plus b square. तो यहाँ हमारा सभी का घात a cube plus b cube के फार्मूला के रूप में है, यानी इस रूप में है, तो हम इसे इस रूप में लिखेंगे। यहाँ देखिए x plus y x square minus x y plus y square, तो हम इसे a cube plus b cube के रूप में लिखेंगे। ए की जगह यहाँ एक्स है और बी की जगह वाई है, तो दोस्तों ये हो जाएगा ए की पावर X cube plus y cube गुने, यहाँ भी हम a cube plus b cube का फॉर्मूला लिखेंगे तो यहाँ ए की जगह वाई है और बी की जगह जेड है, तो यहाँ दोस्तों हो जाएगा ए की power y cube plus z cube गुने, तो यहाँ ए की जगह जेड है और बी की जगह एक्स है, तो यहाँ दोस्तों हो जाएगा ए की power z cube plus x cube. ठीक है, हमने इन सभी के घात में a cube plus b cube का फार्मूला लगा दिया, क्योंकि ये सभी हमारा a cube plus b cube के फार्मूला के रूप में है, इसीलिए। अब दोस्तों यहाँ देखिए इन सभी का आधार बराबर है, ए ए है और क्या है गुन्ना में है, तो अब हम घात को आपस में प्लस करेंगे तो हम लिखेंगे दोस्तों ए की power x cube plus y cube और इसमें प्लस करेंगे दोस्तों y cube plus z cube और इसमें हम फिर प्लस करेंगे z cube plus x cube. ठीक है, अब देखिए दोस्तों हम लिखेंगे ए की पावर, यहाँ देखिए एक्स क्यूब और यहाँ भी एक्स क्यूब है, प्लस करेंगे कितना होगा दो x cube plus y cube plus y cube, इसे भी जोड़ेंगे तो क्या होगा दोस्तों दो वाई क्यूब प्लस एक जेड क्यूब और एक जेड क्यूब, इसे जोड़ेंगे तो क्या होगा दो जेड क्यूब। अब यहाँ देखिए दोस्तों इन सभी में हमारा दो कॉमन है तो हम क्या करते हैं दो निकाल लेते हैं, तो दोस्तों ये हो जाएगा ए की पावर दो गुने x cube plus y cube plus z cube. तो दोस्तों यही होगा इसका आंसर। ठीक है, ए की पावर दो गुने x cube plus y cube plus z cube. तो इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है एक प्लस एक्स बट्टा वाई और इसका पावर है एक्स बट्टा एक्स माइनस वाई, एक माइनस एक्स बट्टा वाई और इसका होल पावर है वाई बट्टा में एक्स माइनस वाई और बट्टा में वाई बट्टा एक्स प्लस एक और इसका होल पावर है एक्स बट्टा में एक्स माइनस वाई गुने वाई बट्टा एक्स माइनस एक और इसका होल पावर है वाई बट्टा एक्स माइनस वाई। तो यहाँ दोस्तों हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस ब्रैकेट को हल करेंगे। तो यहाँ देखिए ब्रैकेट में एक प्लस एक्स बट्टा वाई है तो हम यहाँ भिन्न का जोड़ बनाएंगे, तो इसे हल करेंगे दोस्तों क्या हो जाएगा वाई प्लस एक्स और बट्टा में वाई और इसका होल पावर हो जाएगा दोस्तों एक्स बट्टा में एक्स माइनस वाई। हमने यहाँ भिन्न का जोड़ बना दिया तो वाई एलसीएम आएगा तो वाई को एक से गुना करेंगे वाई और प्लस एक्स बट्टा में वाई हो गया गुने, यहाँ हम भिन्न का घटाव बनाएंगे तो यहाँ दोस्तों क्या हो जाएगा वाई माइनस एक्स बट्टा में वाई और इसका होल पावर वाई बट्टा में एक्स माइनस वाई।
अब देखिए दोस्तों बट्टा में यहाँ भी हम भिन्न का जोड़ बनाएंगे तो दोस्तों ये हो जाएगा y plus x और इसका एलसीएम दोस्तों यहाँ x आएगा और इसका होल पावर x बट्टा में x माइनस वाई गुने यहाँ हम फिर से भिन्न का घटाव बनाएंगे तो दोस्तों ये हो जाएगा y माइनस एक्स और इसका एलसीएम x आएगा और इसका होल पावर y बट्टा में x माइनस वाई। अब यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ किसी का आधार न गुना में न भाग में बराबर है, लेकिन हमारा इसका और इसका घात बराबर है और यहाँ इसका और इसका घात बराबर है। तो दोस्तों ghatank ke niyam अनुसार अगर a की पावर m b की पावर m है तो हम आधार को भाग के रूप में लिखकर a की पावर के अंदर लिख सकते हैं कि नहीं, a बट्टा b और इसका होल पावर m। तो यहाँ इस दोनों का पावर एक ही है और हमारा आधार क्या है, भाग में है, तो हम यहाँ आधार को भाग कर कर एक ही पावर के अंदर लिखेंगे। तो हम लिखेंगे दोस्तों y प्लस एक्स और बट्टा में y और बट्टा में दोस्तों क्या है हमारा यहाँ y प्लस एक्स और बट्टा में x और इसका होल पावर कर देंगे दोस्तों कितना, यही होल पावर हो जाएगा इस दोनों का x बट्टा में x माइनस वाई गुने। इसी प्रकार हम यहाँ भी इस दोनों आधार को भाग के रूप में लिख लेते हैं। हम लिखेंगे y माइनस एक्स बट्टा में y और बट्टा में दोस्तों y माइनस एक्स और इसका बट्टा में हो जाएगा x और इसका होल पावर दोस्तों क्या होगा, y बट्टा में x माइनस वाई। ठीक है, अब देखिए दोस्तों हम लिखेंगे y प्लस एक्स बट्टा में y और दोस्तों ये जो y प्लस एक्स बट्टा में x है ये क्या है, हमारा भाग के रूप में है, तो इसे गुना के रूप में बदलेंगे तो क्या होगा, x ऊपर चला जाएगा और y प्लस एक्स नीचे आ जाएगा और इसका होल पावर क्या है, x बट्टा में x माइनस वाई गुने। यहाँ भी दोस्तों हम लिखेंगे y माइनस एक्स बट्टा में y, तो यहाँ भी दोस्तों y माइनस एक्स बट्टा में x ये क्या है, भाग के रूप में है, तो इसे हम गुना के रूप में बदलेंगे तो क्या होगा, x ऊपर चला जाएगा और y माइनस एक्स नीचे आ जाएगा और इसका होल पावर हम लिख लेंगे y बट्टा में x माइनस वाई। तो दोस्तों अब देखिए ब्रैकेट में यहाँ हमारा भाग में y प्लस एक्स कैंसिल हो जाएगा, इसी प्रकार यहाँ हमारा y माइनस एक्स कैंसिल हो जाएगा भाग में, तो यहाँ दोस्तों बाकी क्या होगा, x बट्टा में y का होल पावर x बट्टा में x माइनस वाई गुने, यहाँ भी दोस्तों क्या होगा, बाकी x बट्टा में y और इसका होल पावर हो जाएगा y बट्टा में x माइनस वाई। अब यहाँ देखिए दोस्तों हमारा आधार बराबर है, x बट्टा y है, x बट्टा y है और क्या है, गुना में है। तो अब हम क्या करेंगे, घात को पावर को आपस में जोड़ेंगे। तो हम लिखेंगे आधार x बट्टा y और इसका पावर हम जोड़ेंगे तो हम लिखेंगे इसका पावर x बट्टा में x माइनस वाई और प्लस करेंगे दोस्तों y बट्टा में x माइनस वाई। अब हम पावर के बीच भिन्न का जोड़ बनाएंगे तो हम लिखेंगे दोस्तों x बट्टा में y, यहाँ देखिए x बट्टा x minus y plus y बट्टा x माइनस वाई है, इसका हर बराबर है तो हम डायरेक्ट अंश को जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, x प्लस वाई और बट्टा में x माइनस वाई। तो यही होगा दोस्तों इसका आंसर। तो इस प्रकार हम इसे हल करेंगे ghatank ke niyam अनुसार। अब क्वेश्चन नंबर चार देखिए दोस्तों, क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर माइनस एक बट्टा वाई स्क्वायर और इसका होल पावर है p गुने एक्स माइनस एक बट्टा वाई और इसका होल पावर है q माइनस पी और बट्टा में वाई स्क्वायर माइनस एक बट्टा एक्स स्क्वायर और इसका पावर है q गुने वाई प्लस एक बट्टा एक्स और इसका पावर है p माइनस क्यू। तो दोस्तों यहाँ भी हम सबसे पहले ब्रैकेट को हल करेंगे। तो यहाँ दोस्तों ब्रैकेट में है एक्स स्क्वायर माइनस एक बट्टा वाई स्क्वायर, तो यहाँ हम a square minus b square का फॉर्मूला लगाएंगे। तो हम लिखेंगे दोस्तों ए प्लस बी, तो ए की जगह एक्स है तो हम लिखेंगे एक्स और प्लस बी की जगह एक बट्टा वाई। तो दोस्तों ये हो गया ए प्लस बी, ठीक है, गुने अब लिखेंगे ए माइनस बी, तो हम लिखेंगे दोस्तों एक्स माइनस एक बट्टा y, a plus b a minus b. अब दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए, हमने ब्रैकेट को हल किया और इसका होल पावर क्या है, पी है, तो इस दोनों का पावर दोस्तों पी हो जाएगा, ठीक। हमने इसका होल पावर पी है तो हमने इसे गुना के रूप में लिख दिया, तो इस दोनों के ऊपर पी पावर लग जाएगा। अब यहाँ देखिए गुने, यहाँ दोस्तों क्या है, x माइनस एक बट्टा वाई और इसका पावर है q माइनस पी। तो यहाँ देखिए हमारा घात पावर माइनस हुआ है, तो माइनस दोस्तों किस कंडीशन में होता है, ghatank ke niyam अनुसार जब हमारा आधार बराबर रहे और भाग में रहे। तो ये जो पावर q माइनस पी है ना, इसे हम भाग के रूप में लिखेंगे। तो हम लिखेंगे दोस्तों आधार x माइनस एक बट्टा वाई और इसका पावर हम q करेंगे और बट्टा में दोस्तों क्या लिखेंगे, आधार लिखेंगे x माइनस एक बट्टा वाई और इसका पावर p करेंगे।
आधार बराबर है और भाग में है तो माइनस करेंगे क्या होगा, क्यू माइनस पी होगा। हमने इसे भाग के रूप में लिख दिया। अब देखिए बट्टा में, तो यहाँ भी दोस्तों हम A square minus B square का फॉर्मूला लगाएंगे। ए की जगह वाई और बी की जगह एक बट्टा एक्स है, तो हम लिखेंगे ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वाई प्लस एक बट्टा एक्स गुने वाई माइनस एक बट्टा एक्स, और दोस्तों इस दोनों का पावर क्या हो जाएगा, क्यू, क्योंकि इसका होल पावर क्यू है तो हमने इसे गुना के रूप में लिख दिया, तो इसीलिए इस दोनों के ऊपर क्यू पावर लग गया। अब गुने यहाँ भी हमारा y प्लस एक बट्टा एक्स का whole power p minus q है, यहाँ भी घात माइनस हो रहा है तो हम क्या करेंगे, इसे भाग के रूप में लिखेंगे। तो हम लिखेंगे दोस्तों आधार y प्लस एक बट्टा एक्स और इसका पावर p कर देंगे और बट्टा में y प्लस एक बट्टा एक्स का पावर q कर देंगे। आधार बराबर है और भाग में है तो माइनस करेंगे क्या होगा, y प्लस एक बट्टा एक्स की पावर p माइनस क्यू। अब यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ बट्टा में है x माइनस एक बट्टा y की पावर p और यहाँ गुना में है x माइनस एक बट्टा y की पावर p, तो दोस्तों ये भाग में कट जाएगा। इसी प्रकार यहाँ बट्टा में y प्लस एक बट्टा x की पावर q है और यहाँ गुना में y प्लस एक बट्टा x की पावर q है, तो ये भी भाग में कट जाएगा। तो दोस्तों ऊपर क्या बाकी रह जाएगा, x प्लस एक बट्टा y की पावर p गुने यहाँ बाकी हो जाएगा x माइनस एक बट्टा y की पावर q, ठीक है। और बट्टा में दोस्तों तो यहाँ बाकी हो जाएगा दोस्तों y प्लस एक बट्टा x, y प्लस एक बट्टा x और इसका होल पावर p गुने और बाकी हो जाएगा दोस्तों y माइनस एक बट्टा x की पावर q, ठीक है। अब दोस्तों हम इसे क्वेश्चन नंबर तीन की तरह हल करेंगे, तो ब्रैकेट को हल करेंगे दोस्तों, ये हो जाएगा x गुने y प्लस एक और बट्टा में y, हमने यहाँ भिन्न का जोड़ बना दिया और इसका होल पावर दोस्तों क्या हो जाएगा p गुने यहाँ भिन्न का घटा बनाएंगे तो दोस्तों ये हो जाएगा x गुने y माइनस एक बट्टा में y और इसका होल पावर q बट्टा में यहाँ भी भिन्न का जोड़ बनाएंगे तो y को x से गुना करेंगे एक्स वाई प्लस एक और इसका एलसीएम होगा x और इसका होल पावर p गुने यहाँ भिन्न का घटा बनाएंगे तो y को x से गुना करेंगे एक्स वाई माइनस एक बट्टा में x और इसका होल पावर दोस्तों क्या हो जाएगा q। अब दोस्तों यहाँ देखिए, यहाँ किसी का आधार बराबर नहीं है लेकिन इसका पावर बराबर है और यहाँ भी इसका पावर बराबर है, तो हम क्या करेंगे, इस दोनों को भाग के रूप में लिखकर एक ही पावर के अंदर लिखेंगे।
तो हम लिखेंगे दोस्तों यहाँ एक्स वाई प्लस एक बट्टा में वाई और बट्टा में दोस्तों एक्स गुने वाई प्लस एक बट्टा में एक्स हो जाएगा और इसका होल पावर पी गुने यहाँ भी हम इसे भाग के रूप में लिखकर एक ही पावर के अंदर लिखेंगे। तो हम लिखेंगे दोस्तों x गुने वाई माइनस एक बट्टा में y और भाग में दोस्तों क्या होगा, x गुने y minus एक बट्टा में x और इसका होल पावर क्यू। तो दोस्तों यहाँ हम भाग में x गुने y plus एक को कैंसिल कर सकते हैं और यहाँ हम भाग में x गुने y minus एक को भाग में कैंसिल कर सकते हैं। तो भाग में दोस्तों हम कैंसिल करेंगे तो क्या होगा, ये जो x है ये ऊपर चला जाएगा और y नीचे आ जाएगा, ठीक है, और इसका होल पावर p हो जाएगा। गुने यहाँ भी हमने भाग में कैंसिल किया है तो यहाँ भी दोस्तों x हमारा ऊपर चला जाएगा और y नीचे आ जाएगा और इसका होल पावर q हो जाएगा। दोस्तों हमने यहाँ इस स्टेप को नहीं किया है, हमने डायरेक्ट यहीं इसे काट कर x को ऊपर और y को नीचे लिखकर हल कर दिया है, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ देखिए आधार बराबर है और गुना में है x बट्टा y है, तो अब हम पावर को प्लस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो जाएगा x बट्टा y और इसका whole power p plus q। तो यही होगा दोस्तों इसका आंसर, x बट्टा y की whole power p plus q। तो इस प्रकार दोस्तों हम इसे हल करेंगे ghatank ke niyam अनुसार। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।